C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ बारह, सुदामा चरित, पृष्ठ सड़सठ।
सीस पगाना झंगा तन में, प्रभु जाने को अहि बसे के ही ग्रामा। धोती फटी सी लटी दुपटी, अरु पाए उपानह को नहीं सामा। द्वार खड़ो द्विज दुर्बल एक, रहियो चकिसों बसुधा अभिरामा। पूछत दीन दयाल को धाम, बतावत आपनो नाम सुदामा।
ऐसे बेहाल बिवाइन सो, पग कंटक जाल लगे पुनि जोए। हाय महादुख पायो सखा, तुम आए इतै न कितै दिन खोए। देख सुदामा की दीन दशा, करुणा करके करुणानिधि रोए। पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए।
कछु भाभी हमको दियो, सो तुम काहे न देत। चापी पोटरी कांख में, रहे कहो के ही हेतु।
आगे चना गुरुमातु दये तै, लये तुम चाबी हमें नहीं दीने। श्याम कहो मुस्काए सुदामा सो, चोरी की बान में हो जो प्रवीणे। पोटरी कांख में चापी रहे तुम, खोलत नाहि सुधारस भीने। पाछिली बानी अजो न तजो तुम, तैसई भाभी के तंदुल कीन्हे। पृष्ठ अड़सठ।
वह पुलकनी वह उठी मिलनी, वह आदर की बात। वह पठवनी गोपाल की, कछु न जानी जात। घर घर कर ओढ़त फिरे, तनक दही के काज। कहा भयो जो अब भयो, हरि को राज समाज। हों आवत नाही हुतो, वाही पठियो ठेली। अब कहीं हो समुझाए कै, बहु धन धरो सकेली।
वैसोई राज समाज बने गज, बाज घने मन संभ्रम छायो। कैंधों परयो कहूँ मारग भूली, कि फैर के मैं अब द्वारका आयो। भौन बिलौकिबे को मन लोचत, सोचत ही सब गांव मझायो। पूछत पाणे फिरे सब सो, पर झोपरी को कहूँ खोज न पायो।
कै वह टूटी सी छानी हती, कह कंचन के अब धाम सुहावत। कै पग में पनही न हती, कह लय गजराजहु ठाड़े महावत। भूमि कठोर पै रात कटे, कह कोमल सेज पै नींद न आवत। कै जुरतो नहीं कोदो सवा, प्रभु के परताप ते दाख न भावत। नरोत्तम दास।
प्रश्न अभ्यास।
कविता से।
एक, सुदामा की दीन दशा देखकर श्री कृष्ण की क्या मनोदशा हुई, अपने शब्द में लिखिए।
दो, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए। पंक्ति में वर्णित भाव का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए।
तीन, चोरी की बान में हो जो प्रवीणे। क, उपर्युक्त पंक्ति कौन किससे कह रहा है? ख, इस कथन की पृष्ठभूमि स्पष्ट कीजिए। ग, इस उपालंभ शिकायत के पीछे कौन सी पौराणिक कथा है? पृष्ठ उनहत्तर।
चार, द्वारका से खाली हाथ लौटते समय सुदामा मार्ग में क्या-क्या सोचते जा रहे थे? वह कृष्ण के व्यवहार से क्यों खींच रहे थे? सुदामा के मन की दुविधा को अपने शब्दों में प्रकट कीजिए।
पाँच, अपने गांव लौटकर जब सुदामा अपनी झोपड़ी नहीं खोज पाए तब उनके मन में क्या-क्या विचार आए, कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए।
छह, निर्धनता के बाद मिलने वाली संपन्नता का चित्रण कविता की अंतिम पंक्तियों में वर्णित है। उसे अपने शब्दों में लिखिए। कविता से आगे।
एक, द्रुपद और द्रोणाचार्य भी सहपाठी थे। इनकी मित्रता और शत्रुता की कथा महाभारत से खोजकर सुदामा के कथानक से तुलना कीजिए।
दो, उच्च पद पर पहुंचकर या अधिक समृद्ध होकर व्यक्ति अपने निर्धन माता-पिता, भाई बंधुओं से नजर फेरने लग जाता है। ऐसे लोगों के लिए सुदामा चरित कैसी चुनौती खड़ी करता है? लिखिए। अनुमान और कल्पना।
एक, अनुमान कीजिए यदि आपका कोई अभिन्न मित्र आपसे बहुत वर्षों बाद मिलने आए तो आपको कैसा अनुभव होगा?
दो, कही रहीम संपत्ति सगे, बनत बहुत बहुरीति, विपति कसौटी जे कसे, तेई सांचे मीत। इस दोहे में रहीम ने सच्चे मित्र की पहचान बताई है। इस दोहे से सुदामा चरित की समानता किस प्रकार दिखती है? लिखिए। भाषा की बात।
पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए। ऊपर लिखी गई पंक्ति को ध्यान से पढ़िए। इसमें बात को बहुत अधिक बढ़ा चढ़ाकर चित्रित किया गया है। जब किसी बात को इतना बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया जाता है तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। आप भी कविता में से एक अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण छांटिए। पृष्ठ सत्तर।
कुछ करने को।
एक, इस कविता को एकांकी में बदलिए और उसका अभिनय कीजिए।
दो, कविता के उचित सस्वर वाचन का अभ्यास कीजिए।
तीन, मित्रता संबंधी दोहों का संकलन कीजिए।
शब्दार्थ। पगा,
पगड़ी,
झंगा,
ढीला कुर्ता,
आही,
है,
लटी,
लटकना,
दुपटी,
अंगोछा, गमछा,
उपानह,
जूता, ब्राह्मण,
द्विज, चकिसों,
चकित, विस्मित, पृथ्वी,
वसुधा, बिवाइन,
पांव की एड़ी का फटना,
अभिरामा,
सुंदर,
जोए,
ढूंढना,
परात,
थाली की तरह का पीतल आदि धातु से बना एक बड़ा और गहरा बर्तन,
पाछिली,
पिछला,
पुलकनी,
खुशी, उमंग, भेजना, विदाई,
पठवनी, बिलोकिबे,
देखना,
मझायो,
बीच में,
सुहावत,
सुंदर, भला लगना,
पनही, महावत,
जूता, हाथीवान, जुटना, प्राप्त होना।
जुरत।